कत मंगलवार को कमरटी स्थित रत्तला के नजूल मंच में नाशनल एजिटेशन कमिटी का स्टेट कन्वेंशन हुआ मौके पर संस्था के प्रदेश अध्यक्ष सितपन दत्ता ने कहा सरकार के सामने हमने Employee Pension Scheme 95 के तहित कुछ मागे रखी है Scheme के तहित सभी को नियुनतम 7500 रुपे तक पेंशन मिलनी चाहिए दूसरा EPS Scheme 95 से जुरे सभी के लिए Medical Facilities अनिवारिय होनी चाहिए Actual Salary का अधार पर Earlier Solution of Higher Pension EPS 95 से जो अब तक जुरे नहीं है उन सभी को तुरंद उपरोक सीम से जोड़ा जाना चाहिए और प्रतिमान युनतम 5500 रुपे तक पेंशन मिलनी चाहिए आईए सुनते हैं उन्होंने आगे क्या कहा नमस्कार, आमान नाम तपन दक्तो, आमादे जे वेस्ट बेंगल ब्रांचेर आमी प्रेसिडेंट आमादे ओर्गनेशने नाम होलोगे N.A.C. National Agitation Committee EPS 95 Pensioners Association आल ओवर इंडिया लेबल है आमादे नाशनाल प्रेसिडेंट कमंडर अशोक रावात तो आजगे आमादे एकाने अल वेस्ट बेंगल, ER region, एकाने बिहार, उरिशा, ज्यार्खन एबं नर्थी सेर् जाको आमादे एनसेर ब्रांचा चे शेकानते परेसिए और नर्थ बेंगल ते परेसिए आमादे जे ये आंदलन आमादे जे EPS 95 पेंशनेर्स आ अंधरे जारा पेंशन पाए, तारदेर मिनिमाम पेंशन एकवन गौम्मेट बल छे हाजार्टा का करा हुए चे ताओ दो अजार्जा चोद दो ते कि दो अनेकी 65 लाक्स पेंशनर्स आचे तारमदे प्राई 33 लाक्स पेंशनर्स एक हाजार आमादेर दावी हो लो गिए, आमादेर जे मिनिमाम पेंशन शेटा जाते 7500 का संगे डिये लिंक करा हुए और आमादेर फ्री मेडिकल सर्विस आर थार्ट हो लो गिए, जे हायार पेंशन अन एक्ट्वाल सेलरी, आमादेर हायार पेंशन अन एक्ट्वाल सेलरी, जो तो आम्रा तिरीष थेके 35 बचो सार्वीस करेची, आम्रा आमादेर पाइशा काटीएची, वी आर नट बेगिंग, आम्रा भीकारी नए, आम्रा किसो चाहिची ना, आमादेर पाइशा आचे, एखाने जोतो, प्रथम कथा एक्टिव एंपलोईज जारा आचे, कम करो चार कोटी आचे, आर जे 65 बलाक्स पेंशनार, तादेर इंडिविज्यली, कम से कम कुरी लाग कोरे, शरकार आएख वरे जमा आचे, शरकार एई पाइशा कोथा है लागिये चे, शेटा आमादेर द्याखारव्या पार ना, यॡकounds जोहनी चाऀते जाईखी, बोलचे अमादेर बाजेतारी सपोOR चाहिए, बाजेतारी शापोर्ट्चाहिए धन्या होचीद, कारोन समस्तो पेय रिविशन होच। इभेन, MP, MLA, सबारी रिवीशन होच्चे, इन आमदेर पेंशन रिवीशन होच्चे ना, कि छुब जाब बोल्ला ममी, जे 35 लाक्स एखाजार्टा का निचे, क्यो 300 पाई, क्यो 200 पाई, क्यो 800 पाई, सही पाईसादे कारो संग्षार चले ना, इन उइच स्पाउस, हजबन और वाइफ दुज़न चलते हले जकतो लागे, चुदर आमना मिनिममम दिमान कोरेची, सारे, साथा जा, संगे, डिये, आमादेर दिया हो, और 2026 अपरा अनेक आंदलन कोरेची, दिल्ली रामदिला मोयदाने, जंतल मनतरे, भिकाजी क्यामापले अबन प्रथीवारी आमनेक आशार शन दिये चे ना, ठीका चे तुम्रा चले जा, आमना देख्छी, एर परे, 2004 मार्च, महामननों जे MP मतुरार, हेमा बलेनी आमादेर के नियेगेलेन, प्रधान मंत्री नायांदर मदिश्वांगे दाखा करते, जे हमाने नी मद्धत तो आमने नायांदर मदिश्वांगे दाखा कर लाम, उनी पनोर मिन टाइम दी चिलें, छेखाने 45 मिनिस आमादेर शुनलो, शुने बलो, ठीका जोती शिगरो, तोमादेर आप लोग आई ये समस्ता का समाधान हाम करेंगे, श्री दोजार कुरी चोले गालो, 2021, 5 अगस्ट, आ मदिशीर काचे निये गालें, मदिशी एवार शुनलें, बल्लें नाया तमादेर ब्रापत्तर नी आमरा देखछी, मती शिगर आमरा कोरबो, आज पोजन तो, मने यमान कोनो मिनिस्टर नहीं, यमान कोनो MP नहीं, इवेन CBT मेंबर, CBT जेटे बले, जेटा Central Board of Trustee, जाला द्य आखे नेटा, All Recognized Union जेखाने आचे इन्टूक, आईटूक, C2, BMS, मद्धू सवा, तादेर सवा शुनके अमरा दाखा कोलेची, सवाई वलचे यह डिमांड इस बेरी बेरी जेनुवीन दूसरी तरफ संसा के National President, Honorable Commander, अशोक राउत ने कहा यह जो EPS 95 स्कीम है, वो शुरू ही थी 16 नवंबर 1995 में यह सभी Industrial Workers के Social Security के लिए स्कीम थी Whether they are private employees, government के हो, semi-government industries के हो, PSUs के हो यह सारे इंडस्ट्री जितनी भी इंडिया में हैं, उसके लिए स्कीम शुरू ही थी और यह Contributory स्कीम थी, मतलब हर मैने 1995 से लोगों ने हर मैने पेंशन के लिए पैसे भरे हैं, पहले 417 रुपे मैने थे, फिर 541, अभी 1250 भर रहे हैं और जब 35-40 साल के सर्विस के बाद, इनको पेंशन मिल रहा है 200 रुपे, 300 रुपे, जाधा से जाधा हजार रुपे, धाई हजार आसकल और 2014 में ये पेंशन आधरने प्रदान मंत्री जी ने हजार रुपे की, लेकिन हजार रुपे भी, आज भी 23 लाख लोगों को ये हजार रुपे नहीं मिल रहे हैं तो आप मुझे बताइए कि ये जो लोग है, जो हमारे वुरुद्ध लोग है, जेश्ट लोग है, रिटाइर लोग है, ये हजार रुपे में अपना गुजर बसर कैसे करेंगे इसलिए हमने ये अंदोलन छेड़ा है, क्योंकि पूरे भारत में जेश्ट नागरिकों का रुद्धों का सम्मान नहीं हो रहा है घर में भी नहीं हो रहा है बाहर भी नहीं हो रहा है जो आदनी अपने घर में अपना कर्तू तो दातू तो पितू तो सिद्ध कर चुका है उसको आज सब के सामने लाचार होना पड़ रहा है यह बिलकुल हमें मंजूर नहीं और इसलिए ये पूरे देश में यांदोनन 27 राज्यों में चेंट चार केंदरशाशित प्रदेशों में चल रहा है और इसका परिणाम ये हुआ कि आदलने प्रधान मंत्रीजे ने हमें दो बार मुलाकात के लिए बुलाए पहली मुलाकात हमारी 4 मार्च 2020 को हुई उन्होंने आधा गंटे से ज्यादा हमको समय दिया हमारी पूरी बात सुनी वो भी भाव हुए थे उन्होंने भी कहा कि ये काम जल्दी से जल्दी होना चाहिए फिर 5 अगस 2021 को इसी साल हम फिर उन्होंने हमको ये बोला कि मेरे संग्यान में ये बाते है मैं आपका विशे जानता हूँ कारेवाई हो रही है इसमें थोड़ा डिले लग रहा है क्योंकि इसमें प्रोसेस है अब ये प्रोसेस में हमारी चिंता ये है कि हर महिने हमारे 6,000 लोग चल बस रहे है अब इतनी सारी ट्रेड यूनियन है उनके CBT मेंबर है 10 जो ये ट्रस्ट को चलाते हैं उसमें 10 कामगारों के प्रतिनी दिये है सभी यूनियनों से इतने सालों से हमारा पूरा जो असल था जो हमने कांट्रिबिशन किया था पहले इसकीम में ये प्रावधान था कि 27,000 पेंशन मिलेगी ऐसा पेपर में दिया हुआ है और 27,000 पेंशन हस्बंद को मिलेगी और मरने के बाद बीवी को 27,000 दिया सकीम है और उसके बाद दोनों मरने के बाद 27,000,000 रूपए उसके नेक्स्ट अप कि इनको मिलेगा है इसकीम में था आज उस मिलने वाली राशी एक तरफा उन्होंने निकाल ली और तब ये दस प्रतिनिदी जो कामगारों के उस बैठक में बैठे थे वो क्या चाई बिस्कुट खा रहे थे उनको ध्यान में नहीं आया कि आप हमारे कामगारों का इतना बड़ा हक मारा जा रहा है इसलिए हमारा रोश उनके उपर भी है कि आप अगर यूनियनों के प्रतिनिदी है आप अगर कामगारों के प्रतिनिदी है अगर वो आपके यूनियन में है या किसी और यूनियन में सब पैसे बड़े परचे फाड़े है जब रिटार्ड हो गया तो आपके कोई नहीं लगते हो क्योंकि उनके वास पैसा नहीं है तो हमें देश ने व्यवस्था ने बच्चों ने और ये यूनियनों ने किसी ने नाई नहीं दिया इसलिए हम सब बुड़े लोग इकत रहुके लड़ाई कर रहे हैं इसको हम बड़ी लड़ाई करेंगे